Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Elin electronics guys ये ipo आ चुका है और इस ipo जो है अगले हफ्ते ओपन हो रही है। तो आज के इस वीडियो में उसका कंप्लीट एनालिसिस करेंगे, इसका gmp क्या चल रहा है, इसकी लिस्टिंग कितना मिल सकती है आज के सिनेरियो के अकॉर्डिंग, कंपनी में क्या करना चाहिए, Investment होना चाहिए या फिर लॉन्ग टर्म के लिए Investment करे, शॉर्ट टर्म के लिए करना चाहिए या फिर लिस्टिंग के लिए अप्लाई करना चाहिए। तो इन सभी चीज़ों को आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और गाइस ये जो ipo है ये एक मेन लाइन ipo है, मतलब मेन बोर्ड ipo है, जो कि अब हम लोग जो है सो आज के इस वीडियो में लोग कंप्लीट एनालिसिस करेंगे। तो गाइस चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल बटन पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, जिससे आपको ipo से रिलेटेड सारी अपडेट्स मिलते रहे। तो चलिए अब हम लोग वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो गाइस ये कंपनी की अगर हम बात करें तो 1969 में कॉर्पोरेट हुआ था। यहाँ पे मतलब कि कंपनी बहुत ही पुरानी कंपनी है, elin Electronics लिमिटेड, जो कि एक लीडिंग इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज जैसे प्रोवाइडर है, मतलब कि इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग सर्विस देती है कंपनी। कंपनी का जो यहाँ पे मैं इसका जो मैन्युफैक्चर करती है end to end product solutions का, जो कि मेजर ब्रांड्स जैसे lighting, fans, small kitchen appliances India में जो है, इन सभी चीज़ों का जो है एंड टू एंड प्रोडक्ट का यहाँ पे जो है सॉल्यूशंस मैन्युफैक्चर करती है। और one of the largest fractional horse power motors भी है कंपनी का, यहाँ पे मोटर्स मैन्युफैक्चरर्स है इंडिया में, मतलब कि इंडिया में one of the largest fractional horse power का मोटर इसके पास है खुद का, जो यहाँ पे मैन्युफैक्चर करती है। और elin Electronics लिमिटेड जो है ये इसके साथ साथ जो है एक वाइड रे के प्रोडक्ट्स का और प्रो यहाँ पे जो है प्रोडक्ट्स का जो है यहाँ पे असेंबल और मैन्युफैक्चर करती है, और इसके साथ साथ end to end product solutions का जो है प्रोवाइड भी कराती है। कंपनी यहाँ पे दोनों ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर और original design manufacturer business models पे जो है यहाँ पे काम करता है, मतलब कि इन दोनों के अंदर जो है यहाँ पे सर्व करती है। कंपनी का यहाँ पे डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की बात करें तो यहाँ पे ई एम एस इंक्लूड है इसमें, जो कि L E D lighting, fans, switch, hair straightener, इन सभी चीज़ों को यहाँ पे जो कंपनी डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है। और यहाँ पे दूसरा सेकंड जो है यहाँ पे, सॉरी गाइस, यहाँ पे L E D lighting, fan switches, जिसमें यहाँ पे लाइटिंग प्रोडक्ट्स, सीलिंग फैन और fresh air, T P W fans और मॉड्यूलर स्विच और सॉकेट्स, इन सभी चीज़ों को यहाँ पे मतलब कि मैन्युफैक्चर करता है। और इसके साथ कंपनी जो है यहाँ पे सेकंड जो है स्मॉल एप्लियंसेस जैसे ड्राई स्टीम आयरन्स, टोस्टर्स और hand blenders, mix mixer grinders, hair dryer और हेयर स्ट्रेटनर जैसी चीज़ों का भी यहाँ पे कंपनी का प्रोडक्ट पोर्टफोलियो, इसका प्रोडक्ट्स है। Fractional fractional horse power motors है जो कि यहाँ पे यूज होता है मिक्सर ग्राइंडर में, hot hand blender, wet grinder, chimney और AC heat converter, T P W fans, इन सभी चीज़ों में जैसे यूज होता है, इन सभी का प्रोडक्ट कंपनी के पास है। और अदर मिसलेनियस प्रोडक्ट्स भी कंपनी के पास देखने को मिलती है। कंपनी का तीन मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है, जो कि कह सकते हैं बहुत ही शानदार है, बहुत ही अच्छी बात है यहाँ पे कि इसके पास तीन मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है, जिसमें से यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे जो कि स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड है गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में, बड्डी हिमाचल प्रदेश में और वरना गोवा में। तीन इसके मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज है जो कि तीन अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग जोन में देखने को मिलती है। मतलब कि कह सकते हैं मार्केटिंग इसका जो है बहुत ही बड़ी मार्केटिंग कवर करके रखी है।
अगर हम बात करें कंपनी का बारे में तो यहाँ पे कंपनी का इसका खुद का एक मतलब कि एक आर एन डी सेंटर भी है, सेंट्रलाइज्ड आर एन डी सेंटर है, मतलब कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर है गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में, जो कि फोकस ज़्यादातर फोकस करती है रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे, इसका खुद का O E M O D M models का जो एस्पेक्ट्स है उसके अकॉर्डिंग, और जो कि जिसमें यहाँ पे concept sketching, design, refinement, generating operation, optional features और टेस्टिंग, इन सभी चीज़ों का यहाँ पे जो है यहाँ कंपनी जो है ज़्यादा फोकस करती है इन सभी चीज़ों के रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, जो कि गाजियाबाद में इसका जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर है वहाँ पे। अब ये तो थी कंपनी की फंडामेंटल्स की। अब हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे फिनेंशियल्स देखेंगे और डीपली नहीं जाएंगे, इस डीपली मैं आगे बताऊंगा किसके फिनेंशियल्स कैसे है। यहाँ पे फिनेंशियल 2021-22 के अकॉर्डिंग और सेवन मंथ्स पीरियड के अकॉर्डिंग जो कि इकतीस अक्टूबर का है, अराउंड 327, फिर 387, 342 करोड़ का यहाँ पे लगातार कस्टमर्स बढ़ते जा रहे हैं। Twenty two hundred ninety seven customers यहाँ पे इस बार रिसेंटली देखने को मिला। यहाँ पे रिसेंटली देखिएगा तो यहाँ पे क्या सेवन मंथ में थोड़ा सा कस्टमर्स में गिरावट आई, लेकिन फिर भी गाइस यहाँ पे कंप्लीट फिनेंशियल 23 का भी डेटा आया नहीं, क्योंकि अभी दो क्वार्टर और बाकी है। यहाँ पे अक्टूबर महीने का डेटा यहाँ पर शो कर रहा है, जो कि देख सकते हैं अगर इस बार अगर फिनेंशियल 23 में भी अगर इसके कस्टमर्स बेस अगर बढ़े बढ़ते रहे, इंक्रीज होते रहे, तो कंपनी के शेयर्स में बहुत ज़्यादा तेज फ्यूचर देखने को मिल सकता है। कंपनी का जो रेवेन्यू जो होता है ऑपरेशन से twenty twenty one twenty two में और सिक्स मंथ पीरियड में, जो कि तीस सितंबर का है, सेवन हंड्रेड एट्टी फाइव करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू है। फिर देख सकते हैं eight hundred sixty two, फिर one thousand ninety three crore का यहाँ पे रेवेन्यू देखने को मिला है ट्वेंटी टू में, और रिसेंटली यहाँ पे सिक्स हंड्रेड फोर करोड़ का रेवेन्यू भी देखने को मिल रहा है, जनरेट हुआ है। मतलब यहाँ पे कंपनी का रेवेन्यू के अकॉर्डिंग कंपनी ने बहुत ही अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो गाइस इसका जो यहाँ पे फिनेंशियल्स है, टोटल एसेट्स अगर देखें फिनेंशियल नाइनटीन में, तो कंपनी का एसेट्स 397 करोड़ पे देखने को जनरेट हुआ था, जो कि उसका तो थोड़ा सा डाउन हुआ ट्वेंटी में, ट्वेंटी वन में डाउन, ट्वेंटी में थोड़ा सा माइनर सा डाउन हुआ, लेकिन ट्वेंटी वन में बहुत ही शानदार तेजी देखने को मिला 508 करोड़ का। रिसेंटली 530 को टू करोड़ का फिनेंशियल ट्वेंटी टू में एसेट्स जनरेट हुआ, और रिसेंटली यहाँ पे देखिए सितंबर क्वार्टर में 589 करोड़ का एसेट्स यहाँ पे जनरेट हुआ है। रेवेन्यू यहाँ पे 829 करोड़ का देखने को मिला था फिनेंशियल नाइनटीन में। उसके बाद ट्वेंटी में बहुत ज़्यादा गिरा, बहुत बड़ी गिरावट आई 786 करोड़ का, लेकिन 21 में 864 करोड़ का एसेट्स रेवेन्यू जनरेट हुआ। और जहां ट्रिपल डिजिट में कंपनी का रेवेन्यू जनरेट हो रहा था, वहीं पे रिसेंटली 22 फाइनेंशियल ईयर में फोर डिजिट में कंपनी का रेवेन्यू जनरेट हुआ, जो कि 1094 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट करके कंपनी ने दिया है। रिसेंटली यहाँ पे 604 करोड़ का रेवेन्यू देखने को मिला है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 29 करोड़ का जनरेट हुआ था, जो कि नाइनटीन में, ट्वेंटी में थोड़ा सा गिरावट आई 27 करोड़ का, लेकिन वापस से रिकवरी करता हुआ नजर आया 34 करोड़, फिर 39 करोड़ पे यहाँ पे जनरेट हुआ। और रिसेंट क्वार्टर एंडेड में देखिए तो 20 करोड़ के यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिल रहा है।
कंपनी का डेट 86 करोड़ का जनरेट हुआ था 19 में। उसके बाद कंपनी ने बहुत बड़ी अमाउंट में डेट कंपनी ने पे किया, लेकिन उसके बाद कंपनी ने जो है सो 21 फिर से वापस से कंपनी ने बहुत बड़ा डेट लिया, जो कि यहाँ पे 113 करोड़ का डेट देखने को मिला। लेकिन फिर से कंपनी 22 में यहाँ पे डेट पे किया 102 करोड़ का, और अभी जो है रिसेंटली लैक्स के अकॉर्डिंग लैक्स में यहाँ पे कंपनी ने डेट लिया, अराउंड 44 लैक्स के आसपास का डेट लिया। मतलब कंपनी पे डेट भी थोड़ा सा देखने को मिला है। तो ये कह सकते हैं कंपनी पे डेट जो है थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिला है, क्योंकि कंपनी ने इससे पहले ipo लाई नहीं है, और ये जो है बहुत ही ज़्यादा आई ipo जो है बहुत ज़्यादा मतलब कि कॉम्पिटेटिव और फ्रैगमेंटेड सेगमेंट में काम ऑपरेट होता है। और ये किस कंपनी, इसके जो पीयर कंपनीज है वो कौन सा कौन सी कंपनीज है, उससे क्या असर पड़ेगा, इसमें क्या लगाना चाहिए, वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे फिनेंशियल ट्वेंटी को अगर इग्नोर किया जाए तो उस, इसको अगर इग्नोर करेंगे तो बाकी कंपनी ने यहाँ पे बहुत ही शानदार जो है परफॉर्मेंस देखने को मिला है। अब अगर हम ऑब्जेक्ट की बात करें तो कंपनी यहाँ पे जो है अपना जो इसका जो लोन है 102 करोड़ के आसपास का, उसको वहाँ यहाँ पे जो है रीपेमेंट करना चाहती है या प्री पेमेंट करना चाहती है फुल और पार्ट में। साथ में यहाँ पे कैपेक्स के लिए करना चाहती है, जिससे कंपनी अपने गाजियाबाद, उत्तर प्रदेश, वर्मा वरना गोवा में जो इसकी जो एग्जिस्टिंग फैसिलिटीज़ है उसको एक्सपैंड कर सके, अपग्रेड करने के लिए कंपनी कैपेक्स करने चाहती है। जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए ipo लाया गया। तो ये तो थी ऑब्जेक्ट की बात। अब हम लोग बात करेंगे इस कंपनी के थोड़ा और डीपली इसका हम लोग फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं। तो गाइज ये one of the leading electronics manufacturing services provider है, जो कि मेजर ब्रांड्स को यहाँ पे जो सो सर्विस प्रोवाइड करती है। इसके साथ साथ कंपनी जो है इंडिया की largest fractional horse power motors भी मैन्युफैक्चर करता है, जो कि इंडिया में लगभग 10 मिलियन मोटर जो है यहाँ पे कंपनी का एनुअल कैपेसिटी जो है 10 मिलियन मोटर्स का जो है इंडिया में मैन्युफैक्चरर और सप्लायर करती है, सप्लाई करती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं गाइस कंपनी जो है बहुत ही शानदार देखने को मिल रहा है। अब हम लोग बात करते हैं इसके टेंटेटिव डिटेल्स का। तो गाइज ये कंपनी 20 दिसंबर को ओपन होने वाली है, 22 दिसंबर को क्लोज हो जाएगी। मतलब तीन दिन ये ipo ओपन रहेगा। फाइव रुपीज़ का फेस वैल्यू रखा गया, two hundred thirty four to two hundred forty seven rupees per share की प्राइस बैंड रखी गई। सिक्सटी शेयर्स की लॉट साइज है, 475 करोड़ का इशू साइज है, जो कि 175 करोड़ का फ्रेश इशू और 300 करोड़ का ऑफर फॉर सेल आ रही है। B S E N S E दोनों में लिस्टेड हो रहा है। अब अगर कैटेगरी वाइज के ऑफर की बात करें तो 50 percent Q I B, N I I को 15 परसेंट, रिटेल के यहाँ पे 35 परसेंट का ऑफर दिया गया। कंपनी के प्रोमोटर मंगी लाल सेठिया, कमल सेठिया, किशोर सेठिया और गौरव सेठिया, संजीव सेठिया, सुमित सेठिया, सुमन सेठिया एंड वसुधा सेठिया और विनय कुमार सेठिया जैसे कंपनी के प्रोमोटर्स हैं। अब अगर हम यहाँ पे तो हम लोग देख चुके हैं, हम डेट्स की बात करें तो डेट यहाँ पे अलॉटमेंट जो है सत्ताईस दिसंबर का रखा गया, अट्ठाईस दिसंबर को रिफंड इनिशिएट किया जाएगा, उनतीस दिसंबर को शेयर्स डीमैट अकाउंट में क्रेडिट होंगे, तीस दिसंबर का लिस्टिंग डेट रखा गया। साइज़ यहाँ पे fourteen thousand eight hundred twenty rupees का यहाँ पे मिनिमम लॉट साइज़ है, जिसमें आपको सिक्सटी शेयर्स मिलेंगे। प्रोमोटर होल्डिंग fifty three point nine eight percent की प्री इशू होल्डिंग है। अलॉटमेंट होने के बाद thirty two point नाइन थ्री परसेंट की होल्डिंग्स रह जाएगी। तो गाइस अगर देखिएगा तो कंपनी जो है यहाँ पे, इसका हम लोग पहले पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट की बात कर लेते हैं। पहले पॉजिटिव पॉइंट की बात करते हैं, उसके पहले हम लोग यहाँ पे जो है इसका gmp बात करेंगे। थर्टी एट रुपीज़ का gmp देखने को मिल रहा है, टू हंड्रेड फोर्टी सेवन रुपीज़ का यहाँ पे ipo प्राइस है, टू हंड्रेड एटी फाइव रुपीज़ के आसपास जो है सो लिस्टिंग होने के चांसेस है आज के सिनेरियो के अकॉर्डिंग, और फिफ्टी परसेंट की लिस्टिंग मिलने के चांसेस, मतलब कि कैसे बहुत ही शानदार लिस्टिंग मिलने के चांसेस है। अब बात करते हैं प्रॉस और कॉन्स की, मतलब पहले प्रॉस की बात करेंगे तो प्रॉस ये है कंपनी का कि फिनेंशियल ट्वेंटी को छोड़ के अगर ट्वेंटी मतलब फाइनेंशियल ट्वेंटी को अगर इग्नोर किया जाए तो कंपनी बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस देखने को मिला, बहुत ही शानदार इसका रिजल्ट देखने को मिल रहा है। रिसेंटली यहाँ पे कंपनी ने बहुत ही शानदार जो है सो तेजी देखने को मिल रहा है। और इसके साथ साथ कंपनी जो है यहाँ पे अगर देखिएगा तो इसके पीयर कंपैरिजन में जो कि यहाँ पे देख सकते हैं, हाँ, Honeywell auto, Amber enterprises, Kaynes technologies, PG देख सकते हैं, ये सभी जो है इसके पीयर कंपैरिजन है। और इन सभी के का, का, जो कंपनी का जो इसके सभी के अकॉर्डिंग जो है इसकी जो प्राइस है बहुत ही यहाँ पे देख सकते हैं कम प्राइस पे देखने को मिला, टू हंड्रेड ट्वेंटी सेवन रुपीज़ का जो है यहाँ पे प्राइस बैंड रखा गया। करंट मार्केट प्राइस जो है यहाँ पे टू हंड्रेड ट्वेंटी सेवन का यहाँ पे देखने को टू हंड्रेड एट से फोर्टी सेवन रुपीज़ का देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर देखिएगा तो करंट मार्केट प्राइस के अकॉर्डिंग यहाँ पे कंपनी जो है एक बहुत ही चीप प्राइस पे यहाँ पे कंपनी के शेयर्स ये ipo मिल रही है, देख सकते हैं। जो कि इससे पहले जितने भी और भी कंपनीज है गाइस, जो बहुत बड़े बड़े कंपनीज है वो सभी में जैसे यहाँ पे आ, देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा प्राइस पे ट्रेड करती हुई नज़र आ रही है। तो हो सकता है जिस तरह और कंपनी जिस तरह से लीडिंग मैन्युफैक्चरर है, लीडिंग लीडरशिप बना के रखी है इन सभी के कंपनीज के अकॉर्डिंग, तो आ, हो सकता है आने वाले टाइम में कंपनी के जो शेयर्स जो है सो और भी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल सकती है। ये थी प्रॉन्स की बात, प्रॉस की बात। तो अब हम लोग कॉन्स की बात करें, मतलब डिसएडवांटेज की बात करें तो कंपनी का फिनेंशियल ईयर ट्वेंटी में कंपनी ने एक बहुत ही ज़्यादा इसका गिरावट देखने को मिला था। फिनेंशियल ईयर बहुत ज़्यादा गिरावट आई थी, इसके मतलब फिनेंशियल्स में बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिली थी, एक मुझे ड्रॉबैक लगा, बट फिर भी कंपनी बहुत ही अच्छी रिकवरी करती हुई नजर आई। और दूसरी ड्रॉबैक ये है कंपनी के प्रोमोटर की होल्डिंग, जो कि 54% के आस अप्रॉक्स में यहाँ पे होल्डिंग देखने को मिल रहा है प्री इशू, और अलॉटमेंट होने के बाद 33% के आसपास की होल्डिंग्स मतलब प्रोमोटर के पास रहेगी, मतलब कि बहुत ही कम स्टेक देखने को मिलेगा प्रोमोटर के पास। लेकिन अब अगर बात करें कंपनी जिस तरह परफॉर्मेंस दे रही है तो हो सकता है आने वाले टाइम में कंपनी के प्रोमोटर अपने स्टेक को इंक्रीज कर सके। और इसके साथ साथ कंपनी एक लीडरशिप भी बना के रखी है, इसकी प्राइस भी बहुत ही ज़्यादा कम प्राइस है इसके लिस्टेड पीयर्स के अकॉर्डिंग। और इसमें भी यहाँ पे अगर आप लोग इसको मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए Investment करने का सोच रहे गाइस, तो आप लोग इसको अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं, आप इसको ऐड कर सकते हैं। और आप लोग इस ipo के बारे में क्या सोचते हैं गाइज, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल बटन पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, जिससे आपको ipo से रिलेटेड सारी अपडेट्स मिलते रहें। और कमेंट अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.